यदि आप भी index funds में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और समझना चाहते हैं कि एग्जैक्टली इंडेक्स फंड क्या होता है और किस तरीके से आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो ये वीडियो है आपके लिए। तो आइए मैं आपको अपनी स्क्रीन पे लेके आता हूँ। यहाँ पे मैं एक ये धन ऐप जो है वो मैं यूज़ कर रहा हूँ और धन ऐप जो है ये ब्रोकर ऐप है। इसमें आप शेयर्स में, म्यूचुअल फंड्स में, फ्यूचर्स एंड ऑप्शन में वगैरह आप ट्रेड कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कमोडिटीज़ में भी ट्रेड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि म्यूचुअल फंड जो है, जैसे आप धन ऐप खोलेंगे तो यहाँ पे आपको ये टॉप में म्यूचुअल फंड दिखाई देगा आपके होम पेज सेक्शन पे। तो हम इसमें जाएंगे और यहाँ पे हम देखेंगे कि इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट कैसे करेंगे। तो इंडेक्स फंड का आपको सेक्शन जो है वो ये दिखाई देता है, तो हम इस सेक्शन पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो समझनी बहुत ज़रूरी हैं। पहली बात आपको समझना है कि इंडेक्स फंड होता क्या है। तो देखिए, जैसे एग्जाम्पल के लिए अभी आपके सामने आप यहाँ देखेंगे कि ये निफ्टी फिफ्टी लिखा है, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी लिखा है, निफ्टी स्मॉल कैप लिखा है, मिड कैप लिखा है, और भी बहुत सारे इस तरफ जाएंगे तो आपको यहाँ पे और भी जो है वो ऑप्शन दिखाई देंगे। तो ये सब क्या है, जैसे एग्जाम्पल के लिए हम ले लेते हैं कि निफ्टी फिफ्टी। तो निफ्टी फिफ्टी जो है वो भारत की सबसे बड़ी टॉप जो पचास कंपनियां हैं उनका प्राइस को एक स्पेसिफिक रेशियो में जोड़कर एक इंडेक्स बनाया हुआ है। तो जैसे जो बड़ी कंपनियां हैं, रिलायंस, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी, कोटक, ऐसी इन्फोसिस, टीसीएस, ऐसी पचास जो सबसे बड़ी कंपनियां हैं उनका एक इंडेक्स बना है। तो जब आप इंडेक्स फंड में पैसा लगाते हैं तो ये म्यूचुअल फंड की एक स्कीम है जिसमें आपका पैसा, चाहे आप सौ रुपये भी लगाएं तो वो उसी रेशो में डिवाइड होके उन सारी कंपनीज के शेयर में लगेगा। तो यदि इंडेक्स एक परसेंट ऊपर जाएगा तो आपका इंडेक्स फंड भी लगभग एक परसेंट ऊपर जाएगा। जब इंडेक्स एक परसेंट नीचे गिरेगा तो लगभग आपका इंडेक्स फंड भी एक परसेंट गिरेगा। तो एक तरह से ये हो जाता है कि आप निफ्टी फिफ्टी में ही इन्वेस्ट कर रहे हैं। और इसी तरह से आप देखेंगे, अगर आपको मान लीजिए कि आपको बैंकिंग सेक्टर में इन्वेस्ट करना है तो आप फिर क्या करेंगे, आप ये निफ्टी बैंक का आप जो है वो इंडेक्स फंड ले लेंगे। तो भारत के सारे जो बैंक्स हैं, जो अच्छे बैंक हैं उनमें ज़्यादा पैसा लगेगा, जो थोड़े छोटे बैंक हैं उनमें कम पैसा लगेगा। जैसे एच डी एफ सी अभी सबसे बड़ा बैंक है तो उसमें ज़्यादा पोर्शन लगता है, फिर आई सी आई सी आई और कोटक आते हैं, फिर एस बी आई आते हैं। तो उनमें अलग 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 स्पेसिफिक रेशोज़ में आपका पैसा, चाहे आप सौ रुपये से शुरू करें, हज़ार से शुरू करें, लाख से शुरू करें, वो आपकी मर्जी है। तो आपको उसी रेशो में डाइवर्सिफिकेशन मिलता है। तो आपको डेली ट्रैक करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको पता है कि इंडेक्स आज दो परसेंट ऊपर गया है तो आपका इंडेक्स फंड भी अप्रॉक्सीमेटली दो पर, तो वो इंडेक्स के साथ जो है वो जाता है। अब अब जैसे ये है, ये इंडिया की टॉप बड़ी पचास कंपनियां, ये है जो इंडिया की जो सारा बैंकिंग सेक्टर है उसमें इन्वेस्ट करता है, ये जो है टॉप 50 कंपनियों को छोड़ के अगली जो 50 कंपनियां हैं वो है निफ्टी नेक्स्ट 50 में, ये स्मॉल कैप इंडेक्स को, ये मिड कैप इंडेक्स को, तो उनको फॉलो करता है। तो अब इन पे इंडिविजुअली ये क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि जैसे ये सबसे ऊपर जो है बंधन बैंक का निफ्टी 50 इंडेक्स, निफ्टी 50 इंडेक्स, निफ्टी 50, और ये अलग अलग कंपनी का S B I, Navi, Motilal, U T I. आप नीचे देखेंगे तो बहुत सारी कंपनीज का है। तो आपको किस में इन्वेस्ट करना है ये आपने रिसर्च करना है। रिसर्च में थोड़ी सी हेल्प जो है वो आपको ये थ्री इयर्स का रिटर्न आपको बताता है कि तीन साल में किसने कितना रिटर्न दिया है, और जिसने ज़्यादा रिटर्न दिया है वो ऊपर की तरफ को लिस्टेड है, जिसने कम रिटर्न दिए हैं वो आप देखेंगे कि थोड़ा नीचे की तरफ को लिस्टेड है, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। देखिए तीन साल में जैसे इन्होंने अड़तीस, चालीस, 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 तो टॉप जितने भी फंड हैं उन्होंने लगभग लगभग सब ने, देखो ये भी सब चालीस, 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 लगभग बराबर बराबर सा ही रिटर्न दिया है। क्योंकि इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो होती है ये सबसे ज़्यादा है, इसमें जो आपका fund manager है उसको एक्टिवली इन्वेस्ट नहीं करना, तो उसको रिसर्च करने की ज़रूरत नहीं होती कि कौन सा कंपनी का शेयर फ्यूचर में ज़्यादा बढ़ सकता है, कौन सी कंपनी का शेयर गिर सकता है, तो मैं कौन सा बेचूं और कौन सा खरीदूं, ये एक्टिवली मैनेज करने की ज़रूरत नहीं होती। उसको सिर्फ देखना है कि उस इंडेक्स में कौन कौन से शेयर हैं, निफ्टी 50 में जो 50 शेयर हैं बस उनमें उसी रेशो में पैसा लगाना है। तो ये एक तरह से पैसिव इन्वेस्टिंग हो जाती है, एक्टिव इन्वेस्टिंग नहीं होती है। तो इनमें जो एक्सपेंस रेशो होता है, जो हमको कॉस्ट आती है वो भी कम आती है। तो, तो देखिए जैसे अभी किसी एक के बारे में थोड़ा सा हम रिसर्च करते हैं और आप देखेंगे तो अभी मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो इसमें आपको दिखाई देगा कि इस शेयर ने पिछले समय में कितना रिटर्न दिया है। अभी देखिए ये निफ्टी 50 का है और इसको आप निफ्टी 50 से कंपेयर कर सकते हैं क्योंकि ये निफ्टी 50 का ही है। तो आप देखेंगे कि दोनों लगभग लगभग देखिए बिल्कुल साथ साथ में ही चल रहे हैं, तो दोनों के रिटर्न जो हैं वो लगभग लगभग बराबर है। आप चाहें तो इसे बंद की भी कर सकते हैं और आप मान लीजिए एक आप एक महीने का देखना चाहें तो अभी जैसे अब एक महीने का देखिए इतना सेम है दोनों का वैल्यू कि आपको पता ही नहीं लग रहा कि यहाँ दो लाइनें हैं, लेकिन आप ऐसे जो है माउस इसके ऊपर हैंड लेके जाएंगे तो आपको पता लगता है कि ये वैल्यूज़ जो हैं वो दोनों की वही हैं। ठीक है, तो एक महीना, तीन महीना, तीन महीने में आपको थोड़ा सा फ़र्क दिख रहा है, छः महीने में फ़र्क और कम हो गया, एक साल में भी जो है थोड़ा फ़र्क दिख रहा है। इसके बाद आपको नीचे दो रेटिंग मिल जाती हैं, यहाँ पे मॉर्निंग स्टार और वैल्यू रिसर्च जो है वो फाइव स्टार में से रेटिंग देते हैं। तो इनको जो है वो थ्री स्टार थ्री स्टार की जो है रेटिंग दोनों एजेंसी से मिली है। बाकी फंड का परफॉर्मेंस वगैरह और उसके जो है कैलकुलेशन आपको करनी है तो ये यहाँ पे जो है क्लिक करके अपना अमाउंट वगैरह डाल के आप कैलकुलेशन जो है कर सकते हैं। और fund manager कौन है, इसमें fund manager का मैंने जैसे बताया कि बहुत ज़्यादा रोल नहीं होता है क्योंकि ये पैसिवली मैनेज्ड फंड होते हैं तो इनको रिसर्च करके कंपनी नहीं ढूंढनी होती है। तो ये सब आपने जो है रिसर्च कर लिया और अगर आपको लगता है कि ये जो है आपके लिए सही है तो आप होल्डिंग भी देख सकते हैं। होल्डिंग में वैसे ये index Fund में होल्डिंग में ज़्यादा फ़र्क होगा नहीं, आपको जो निफ्टी फिफ्टी के शेयर्स हैं वही सारे और उसी रेशो में जो है वो होल्डिंग में जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये जो रेशो है नॉर्मली यही रेशो आपका जो है वो निफ्टी फिफ्टी जो आपका इंडेक्स है उसमें जिस रेशो में इन्वेस्टमेंट होगा यहाँ पर भी उसी रेशो में इन्वेस्टमेंट होगा। आपको पूरी लिस्ट देखनी है तो ये मोर वाला जो बटन है आप इस पर क्लिक करें तो आपको सारे निफ्टी फिफ्टी के सारे शेयर्स जो हैं, जो बड़े शेयर हैं उनमें आप देख सकते हैं कि ज़्यादा पैसा लगा है, जो छोटे शेयर हैं उनमें पैसा कम होता चला जाता है। और इस तरह से पूरे के पूरे पचास शेयर में जो है वो आप देख सकते हैं कितना पैसा लगा है। एक कैश जो है कंपोनेंट भी होता है तो वो भी आप देख सकते हैं कि, कि कितना कैश कंपनी ने अपने पास रखा है। तो भी आप देख सकते हैं कि इस फंड के पास जितना उसने एलोकेशन उठाया है तो, तो अभी फंड में कितना पैसा लगा हुआ है, तो इस फंड में लोगों का एक एक हज़ार छः सौ तीस करोड़ के आसपास पैसा इस फंड में लगा हुआ है, Index Fund में, और उसमें से 99.9% जो है वो शेयर्स में लगा है और सिर्फ 0.09% जो है वो इनके पास कैश है। और ये कैश थोड़ा सा कैश रखते हैं कि अगर किसी ने आ, वो पैसा निकालने की रिक्वेस्ट दे दी तो तो इस तो, तो ये मैनेज कैसे करते हैं कि कुछ रिक्वेस्ट बाय की आएगी, कुछ रिक्वेस्ट सेल की आएगी, तो जो इक्वलाइज हो जाती हैं बाय और सेल की वो तो मैनेज हो जाती हैं, कुछ एक्स्ट्रा आई तो वो वो यहाँ से कैश जो है वो विड्रॉल के लिए दिया जाता है। बाकी आप सेक्टर्स भी देखना चाहें तो ये सेक्टर जो निफ्टी फिफ्टी के ही सेक्टर्स हैं वो, और उसमें इन्वेस्ट करने के लिए आप ये आपका जो इन्वेस्ट नाउ वाला जो बटन है आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब इन्वेस्ट में दो ऑप्शन होते हैं, एक एसआईपी यानी आप हर महीने पैसा डालना चाहते हैं या हर हफ्ते पैसा डालना चाहते हैं तो वो चूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए मैं हर महीने पैसा डालना चाहता हूँ और मैं हर महीने की पाँच तारीख को पैसा डालना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे क्लिक करके और ये पाँच को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो अब मेरे महीने की जो है पाँच तारीख यहाँ हो गई और मैं पहले देखना चाहता हूँ कि मिनिमम कितना पैसा इसमें लगाया जा सकता है। तो जो आप सौ रुपये से अपना एसआईपी शुरू कर सकते हैं। तो ये अमाउंट आपने डाल दिया और इस अमाउंट को आप जो भी आप चेंज करना चाहें, आप उसमें और ऐड करना चाहें तो ऐसे क्लिक करके जितना आप ऐड करना चाहें ऐड कर सकते हैं और यहाँ से उसके उसके पेमेंट को प्रोसीड कर सकते हैं। वन टाइम पेमेंट करना है तो वन टाइम में भी आप मिनिमम अमाउंट देख सकते हैं कि मिनिमम अमाउंट कितना है, हज़ार रुपये है। जितना भी आपको करना है, मान को दो हज़ार करना है तो आप इसको दो हज़ार कर दीजिए, जितना आपको करना है वो अमाउंट डाल के और ये इन्वेस्ट नाउ पे आप क्लिक करेंगे। इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक करते ही आपको एक एसएमएस भेजेगा। तो मैं इन्वेस्ट नाउ पे ये क्लिक किया है, इसने अभी मुझे एक ओटीपी भेजा है तो वो ओटीपी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो ओटीपी हो गया, तो ये मैंने ओटीपी डाल दिया है। अब ये पेमेंट का ऑप्शन मुझे दे रहा है। तो पेमेंट ऑप्शन में आपके डीमैट अकाउंट, जब आप नया अकाउंट खोलते हैं धन के साथ, तो आपको एक बैंक अकाउंट उसके साथ लिंक करना होता है तो वो बैंक अकाउंट आपको ऊपर मिल जाता है, या आप, आप बैंक अकाउंट से नहीं पेमेंट करना चाहते हैं, यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हैं तो ये नीचे वाला जो ऑप्शन है ये यूपीआई वाला ऑप्शन है, आप इसको भी यहाँ से खोल के और यहाँ पे अपना यूपीआई जो है वो डाल के और प्रोसीड कर सकते हैं। आपकी फ़ोन की जो यूपीआई ऐप है, चाहे वो जी पे हो, फ़ोन पे हो, पेटीएम मनी हो, उसमें आपको मैसेज आएगा, आप उस पर क्लिक करके पे करेंगे तो आपका ऑर्डर जो है वो उनको चला जाएगा। लेकिन यदि वो नहीं है तो ये ये जो बैंक वाला जो ऑप्शन है, जैसे आपके सामने यहाँ मेरा आईसीआईसीआई का एक बैंक अकाउंट इससे जुड़ा हुआ है, तो इस बैंक को जो है वो अब अभी मैं यहाँ पे मैं प्रोसीड करता हूँ तो ये जो है उस बैंक के जो जो नेट बैंकिंग है वहाँ पे चला जाएगा। तो आप देखेंगे तो ये देखिए ये आईसीआईसीआई के नेट बैंकिंग पे आ गया है। यहाँ से आप यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के इसका पेमेंट जो है वो कर सकते हैं। पेमेंट करने के दो दिन के अंदर जो आपके म्यूचुअल फंड हैं वो आपके डीमेट अकाउंट में आ जाएंगे और फिर आपको यहाँ पे उसका जो है वो कितना अमाउंट इन्वेस्टेड है, उसकी अभी वैल्यू क्या है, प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है वो दिखाई देगा। आप उस पर क्लिक करेंगे तो, तो आपको इंडिविजुअल जो है वो एंट्रीज भी मिल जाएंगी। जैसे आप देख सकते हैं कि मेरा ये एक आईसीआईसीआई प्रू में ब्लू चिप फंड में मैंने ढाई हज़ार रुपये डाला था, अभी ये तीन हज़ार रुपये है, क्या प्रॉफिट लॉस है वो यहाँ पे दिख रहा है। तो इस तरीके से आप अपने इंडेक्स फंड को भी आप यहाँ पे देख पाएंगे और उसमें कभी भी आपको जो है वो, वो एडिशनल पैसा डालना हो तो आप जो है इस पर क्लिक करके और ऐसे इन्वेस्ट मोर का ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं, या कभी भी आपके फंड्स को निकालना हो तो ये इमीडिएटली ये रिडीम वाला जो बटन होता है आप इस पर क्लिक करके और आपका पैसा, अब ये रिडीम में भी आप चाहें तो कुछ स्पेसिफिक अमाउंट निकाल सकते हैं या आप सारा का सारा भी निकालना है तो आप ये विड्रॉल करेंगे तो ऑल यूनिट्स आपका सारा जो है वो पैसा यहाँ से जो है निकाल लिया जाता है और वो पैसा आपके पास आ जाएगा। तो इस तरीके से आप आसान तरीका है, आप इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट भी कर सकते हैं, वहाँ से अपना पैसा रिडीम भी कर सकते हैं और एक ही नहीं, ये धन एक ऐप से आप कई अलग-अलग म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, सबको एक ही जगह ट्रैक कर सकते हैं, जब भी उसमें से पैसा निकालना है तो आप निकाल भी सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो कि इंडेक्स फंड में किस तरीके से आप इन्वेस्ट कर सकते हैं और कैसे अपना जो है वेल्थ बढ़ा सकते हैं। Thank you very much, have a good day, bye bye.